सबसे पहले तो कक्षा दसवीं के सभी प्यारे छात्रों का स्वागत है और पूरे दो दिन की मेहनत के बाद मैंने ढेर सारे विकल्पों में से धातु एवं अधातु के 20 एमसीक्यूज ऐसे निकाले हैं जो परीक्षा में आने की पूरी पूरी संभावना है। तो आप इन एमसीक्यूज़ को बहुत अच्छे से देख लीजिएगा और ये मैट्रिक परीक्षा के लिए चाहे आप बिहार बोर्ड हो, यूपी बोर्ड हो, एमपी बोर्ड हो, क्योंकि जहाँ पे भी एनसीईआरटी बुक चलती है वहाँ के सभी राज्यों के लिए ये Top 20 MCQs बहुत मायने रखते हैं और आज तक मैंने जो गैस किया है उसमें से आया है, तो आप मुझ पर पूरा भरोसा कर सकते हो और ये Top 20 MCQs अच्छे से एक जगह लिख लेना। ये कैसा ऐसे वैसे विकल्प नहीं है, ये पूरी रिसर्च के साथ दो दिन मैंने खुद पुराने पेपर देख के, अलग-अलग पब्लिकेशन देख के बनाए हुए हैं, तो ये आपको काफ़ी हेल्प करने वाले हैं। तो चलिए फिर शुरुआत कर लेते हैं। जो पहला विकल्प हमने लिया है बहुत ध्यान से आपको समझना है। देखो इसमें दिया गया है कि कौन सी धातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में होती है। तो धातुओं में ऐसी कौन सी धातु है जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में होती है? तो इसका जवाब है पारा। तो आप इसमें टिक लगा सकते हैं या डायरेक्ट आंसर लिख सकते हैं कि इसका जो आंसर है वो है पारा। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, आप वीडियो को पॉज करके नोट भी कर सकते हैं। दूसरा है, ऐसी कौन सी धातु है जिसे चाकू से आसानी से काटा जा सकता है? तो इसका आंसर है सोडियम। ठीक है, सोडियम धातु पनीर के टुकड़े जैसी होती है और इसे आसानी से चाकू से काटा जा सकता है। ये पूरे पहले मैंने एनसीईआरटी के लिए हैं, आपके लिए बता देता हूँ कि एनसीईआरटी बुक से ही ज़्यादातर क्वेश्चन आते हैं, इसलिए आगे बढ़ते हैं। आगे है, निम्न में से कौन सी धातु ऊष्मा की सबसे अच्छी चालक होती है? तो इसमें सबसे अच्छी चालक होती है कॉपर। लेकिन मैं अलग से एक बात और बता देता हूं कि एल्यूमिनियम में भी ऊष्मा का चालन होता है, लेकिन सबसे अच्छा पूछा गया है तो कॉपर में होता है। ठीक है, कॉपर में। अगर ऑप्शन में सिल्वर भी दिया होता तो कॉपर से अच्छा कौन होता है? सिल्वर। तो वो आप वहां पे लगा सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। आगे है, शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? तो ये तो आपको पता होना चाहिए, इसमें कॉपर लगाना है। आगे बढ़ते हैं, शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? तो ये 24 कैरेट का होता है, ये आपको पता होना चाहिए। 24 कैरेट मतलब शुद्ध सोना। आगे बढ़ते हैं, लोहे पर लोहे को जंग से बचाने के लिए किस धातु की परत चढ़ाते हैं? तो इसके चार ऑप्शन मैं आपको दिखाता हूं। तो चार ऑप्शन में है जस्ते की, क्रोमियम की, एल्यूमिनियम की या स्टील की। तो इसमें से जो सही आंसर है वो है जस्ते की। जस्ते की परत जंग लगने से बचाने के लिए है। तो जंग का मतलब जा से शुरू होता है और जस्ता भी जा से शुरू होता है, तो आप इसकी ट्रिक बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस धातु को केरोसिन में डुबोकर रखा जाता है, मतलब मिट्टी के तेल में डुबोकर किसे रखा जाता है? तो इसका जवाब है सोडियम धातु को। सोडियम धातु को मिट्टी के तेल में क्यों रखते हैं? क्योंकि सोडियम अत्यंत सक्रिय धातु है, बहुत ज़्यादा रिएक्ट रहती है, तो हवा के संपर्क में आते ही ये विस्फोट हो जाती है, इसलिए इसे मिट्टी के तेल में रखा जाता है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन कहता है कि निम्न में से कौन सा युगल विस्थापन अभिक्रिया में प्रदर्शित होता है, मतलब विस्थापन अभिक्रिया में दिखाई देता है, तो इसमें से हमें बताना है। तो देखो यहाँ पे जब सिल्वर नाइट्रेट विलयन और कॉपर धातु की क्रिया होती है तब इसमें विस्थापन हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि सिल्वर नाइट्रेट और कॉपर का जो युग्म है यही विस्थापन अभिक्रिया प्रदर्शित करेगा। आगे बढ़ते हैं आठवें नंबर पे, निम्न में से कौन सा गुण प्रायः धातुओं में प्रदर्शित नहीं किया जाता, मतलब ऐसा कौन सा गुण है जो धातुओं में नहीं होता। तो देखो इसमें साफ-साफ दिख रहा है कि चमकहीनता, चमकहीनता धातुओं में नहीं होती। चमक तो होती है लेकिन चमकहीनता नहीं होती। हीनता मतलब चमक ना होना, तो चमकहीनता नहीं होती, ये टिक लगा देना। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पतले तारों में धातुओं के खींचे जा सकने की जो क्षमता है उसे क्या कहते हैं? तो इसका जवाब होगा इन चार ऑप्शन में। देखो पहला है तन्यता, दूसरा है आघात वर्धना, तीसरा है ध्वनिकता और चौथा है चालकता। तो खींचे जा सकने, खींचना मतलब तन्यता, ठीक है, तो इसका सही जवाब होगा तन्यता। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, दसवां क्वेश्चन लेते हैं, निम्न में से कौन सी धातु ठंडे एवं गर्म जल में अभिक्रिया नहीं करती है? तो ध्यान रखना आयरन क्रिया नहीं करती है, ठंडे एवं गर्म जल में अभिक्रिया नहीं करती। कौन सी धातु? आयरन। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, अम्लराज या एक्वारेजिया का संगठन है, अम्लराज या एक्वारेजिया का संगठन है, सबसे आखिरी का नहीं, तीसरे नंबर का हम मानेंगे। सांद्र सांद्र जब दोनों में हो तब वो वाला टिक करना है जिसमें दोनों विलयनों में सांद्र सांद्र लिखा हो, जैसे सांद्र एच सी एल हो यानी गाढ़ा एच सी एल और गाढ़ा एच एन ओ थ्री, और इनका अनुपात तीन अनुपात एक, मतलब तीन चम्मच अगर ये है तो उसमें एक चम्मच ये होगा। आगे बढ़ते हैं, बारहवां क्वेश्चन देखो, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है। निम्न में से कौन सा गुण आयनिक यौगिक प्रदर्शित नहीं करता है? बारहवें नंबर का है, तो इसमें लिखना है कि आयनिक यौगिक ठोस अवस्था में चालक नहीं होता। जैसे नमक का टुकड़ा है, वो ठोस अवस्था में विद्युत का चालन नहीं हो सकता, लेकिन नमक को यदि पानी में घोल दोगे तो वो विद्युत का चालन करवाएगा, क्योंकि उसमें Na plus और सी एल माइनस आयन मिल जाते हैं। तो ठोस अवस्था में चालक नहीं हो सकता कभी भी आयनिक यौगिक, मतलब जब वो ठोस अवस्था में है उसमें से विद्युत धारा का प्रवाहन नहीं किया जा सकता, तो ये सही होगा। इसमें आपने लगा लिया था ना, ये वाला सही है।
आगे बढ़ते हैं, निम्न में से कौन सी अधातु द्रव अवस्था में पाई जाती है? अभी तो आपने सबसे पहला क्वेश्चन देखा था धातु के बारे में, लेकिन अब है अधातु के बारे में। अधातु भी एक ऐसी है जो द्रव अवस्था में होती है और वो है ब्रोमीन। ब्रोमीन एक ऐसी अधातु है, पी ब्लॉक का तत्व है जो द्रव अवस्था में पाई जाती है। आगे बढ़ते हैं, चौदहवां क्वेश्चन है, विद्युत तारों पर एक अचालक पदार्थ की परत चढ़ी है तो सामान्यतः इसके लिए प्रयुक्त होता है। देखो, इसके लिए जैसे कोई भी विद्युत तार है, चाहे एल्यूमिनियम का हो चाहे कॉपर का हो, उसके ऊपर प्लास्टिक की आ, कुछ परत लगी रहती है और उसे हम पीवीसी कहते हैं। पीवीसी का पूरा नाम पॉलीविनाइल क्लोराइड होता है। क्या होता है? पॉलीविनाइल क्लोराइड। तो आप लिख भी सकते हो। तो इसका सही जवाब होगा पीवीसी, विद्युत तारों में। आप वीडियो को पॉज करके अगर आप लिखना चाहें तो लिख भी सकते हैं। नेक्स्ट है, निम्न मिश्र धातुओं में से किसमें पारा एक अवयव होता है? पंद्रहवां क्वेश्चन है कि पारा अवयव होता है। तो आपको चार मिश्र धातुएं दी गई हैं, आपको बताना है इनमें से किसमें पारा मिला हुआ है। तो जिंक अमलगम, इसमें पारा मिला होता है। जिंक अमलगम, इसमें पारा मिला होता है। ठीक है, तो सारी चीजें आप नोट करते जाना धातु अधातु के अंदर, और आप कहोगे तो आपको मैं यहाँ पे आगे चैप्टर फोर के लिए भी बना दूंगा। और मैंने पहले ही Free Online coaching चैनल पर जो है गणित पूरी पढ़ा दी है, तो आप अगर गणित पढ़ना चाहते हैं तो प्लेलिस्ट चेक जरूर कर लेना। आगे बढ़ते हैं, एक इलेक्ट्रोलाइटिक सेल में होता है सोलहवें नंबर पे, तो इसको बोलते हैं ऋणावेशित एनोड। यहाँ पे ऋणावेशित एनोड। इसके बाद है सत्रहवें नंबर पे मिश्र धातु है। सत्रहवें नंबर पे मिश्र धातु क्या होता है? आंसर है एक सामांगी मिश्रण होता है मिश्र धातु। मिश्र धातु क्या होता है? एक सामांगी मिश्रण। नेक्स्ट लिखते हैं, सामांगी मिश्रण का मतलब जिसमें समान अंग एक निश्चित अनुपात में मिलाए जाते हों उन्हें सामांगी मिश्रण कहते हैं। नेक्स्ट है, चांदी की सतह किस पदार्थ के कारण काली पड़ जाती है? तो इसका जवाब है ए जी टू एस। एस जिसमें है काली सतह उसके कारण ही पड़ेगी, सल्फाइड जिसमें होता है, तो ए जी टू एस लगा देना है आपको बड़े ही आसानी से। अब आगे बढ़ते हैं, उन्नीसवें नंबर का क्वेश्चन है कि सामान्यतः अधातुएं विद्युत की कुचालक होती हैं, लेकिन में से लेकिन निम्न में से कौन सुचालक है? तो देखो इसमें देखो हीरा कुचालक होता है, सल्फर कुचालक होता है, फुलेरीन कुचालक होता है, लेकिन जो ग्रेफाइट है भाई साहब ये आपका चालक होता है। ग्रेफाइट जो यहाँ पे लगा है, देखो आप पेंसिल की नोक में जो लगा रहता है वो ग्रेफाइट होता है, इसमें से करंट बहती है। नेक्स्ट ले लेते हैं, आखिरी क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी धातु उभयधर्मी ऑक्साइड बनाती है? तो इसमें याद रखना एल्यूमिनियम प्लस थ्री ऑक्सीकरण अवस्था प्रदर्शित करता है और उभयधर्मी ऑक्साइड बनाता है। तो ये जो 20 क्वेश्चन है इनको अगर आप पढ़ लोगे तो इनसे बाहर आने की संभावना बिल्कुल भी नहीं है। बहुत ही डिटेल के साथ दो दिन मैंने बहुत ही सोचा है, पुराने पेपर देख के तब जाके ये रेडी किया है। तो आप ऐसे ही अगर आप और वीडियोस देखना चाहते हो तो यूट्यूब पर सर्च करेंगे Free Online coaching और प्लेलिस्ट ज़रूर चेक करेंगे, सारे वीडियोस लेक्चर आपको मिल जाएंगे। साइंस का चैप्टर थ्री मैंने पूरा पढ़ाया हुआ है तो वो भी आप देख सकते हो। तो कमेंट करके ज़रूर बताना आपको क्या चाहिए आगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Thank you.